टमाटर महँगे हो गए तो क्या हुआ, फिर भी हम तो यमी यमी और टेस्टी चीज़ें बनाकर खा ही लेंगे। तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं rajma चावल, बहुत ही मसालेदार टेस्टी, बिना टमाटर के हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और लाइक शेयर भी कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमने 100 ग्राम rajma लिए थे जिसे हमने तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। और अभी आप देख सकते हो कि rajma जो है हमारे वो काफ़ी अच्छे से भीग चुके हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से भीग गए हैं। तो अब हमें इसे बॉईल कर लेना है। तो इसे बॉईल करने के लिए हमने यहाँ कुकर के अंदर इसे डाल दिया है और एक चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे जिससे फ्लेवर अच्छा हो जाएगा। और एक बड़ा ग्लास पानी भरकर इसके अंदर डाल देना है और कम से कम हमें तीन से चार सीटी आने तक इसे हमें पका लेना है। तो यहाँ हमारे rajma तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इसे गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। और यहाँ हमने कढ़ाई को गैस पे रख दिया है और इसके अंदर डाल देना है एक चम्मच ऑयल और इसे हमें अच्छे से गर्म होने देना है। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा और इसे भुनने देना है। सा-, सात से आठ कड़ी पत्ते भी डाल देंगे और दोनों को हमें भुनने देना है। और अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा प्याज जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है और तीन से चार हमें हरी मिर्ची डाल देनी है। और प्याज और हरी मिर्ची हमारे जब तक ब्राउन हो रहे हैं, भुन रहे हैं, तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हमने डेढ़ चम्मच हर लाल मिर्च का पाउडर लिया था, एक चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया था, दो बड़े चम्मच भर के हमने धनिया पाउडर लिया था और इसमें हमें पानी डाला डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो चलिए फिर हम प्याज और हरी मिर्ची की तरफ चलते हैं। तो यहाँ हमारा मसाला भी भुनकर तैयार हो गया है। ये देखिए हल्का ब्राउन हो गया है, मतलब ये रेडी है। यहाँ तक ही हमें इसे फ्राई करना है और इसके अंदर हमें डाल देना है जो हमने पेस्ट तैयार किया था। इसे हमें लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे जिससे ये अच्छे से भून सके। तो इसके अंदर हमें डाल देना है और लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है जब तक कि ये तेल ऊपर ना छोड़ने लग जाए और मसाला एकदम दानेदार ना दिखने लग जाए। तो अभी आप देख सकते हो कि मसाला हमारा काफ़ी अच्छे से भून चुका है, तेल भी ऊपर तैरने लग गया है। तो इसके अंदर हमें डाल देना है एक बड़ा चम्मच दही जिससे कि अच्छा खट्टापन आ सके। और फिर से हमें इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेना है जिससे कि दही भी हमारा अच्छे से पक जाए। दो मिनट तक भूनने के बाद अभी आप देख सकते हो दोस्तों कि मसाला हमारा एकदम दानेदार सा दिखने लग गया है, ये काफ़ी अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसके अंदर जो हमारे rajma है वो उबल कर तैयार हो गए। ये देखिए मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ, अच्छे से ये पक चुके हैं। ये देखिए आसानी से टूट रहे हैं। तो अब हम इसके अंदर पानी के पानी के साथ ही डाल देना है। पानी हमारा जो है वो बहुत ही पौष्टिक है और इससे फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसके अंदर डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हो कि ग्रेवी इसकी जो है वो काफ़ी अच्छे से फ्लेवर बहुत ही अच्छा लग रहा है दिखने में भी और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है।
तो इसको हमें कम से कम पाँच से सात मिनट पकने देना है। पाँच से सात मिनट के बाद दो, दोस्तों देखिए जो हमारी rajma चावल है वो काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं।
और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच rajma मसाला, थोड़ा सा घर का बना हुआ गरम मसाला भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी आता है तो इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और एक चम्मच भर के हमें इसके अंदर कसूरी मेथी भी डाल देनी है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है। इसको हमें हाथों से मसल कर डालना है, जिससे कि इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो इसे हमें मसल कर डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है और कम से कम दो मिनट के लिए फिर से हमें इसे उबाल लेना है। तो दो मिनट उबलने के बाद चलिए दोस्तों गैस की फ्लेम हमें ऑफ़ कर देनी है और दो मिनट के लिए ठंडा होने देना है। तो अभी आप देख सकते हो कि जो rajma है वो हमारा काफ़ी अच्छा से बनकर तैयार हो चुका है, बहुत ही मसालेदार बनकर तैयार हुआ है, कलर भी बहुत ही अच्छा लग रहा है।
और ये देखिए दोस्तों चावल भी हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों यमी और टेस्टी rajma जो है हमारे वो तैयार हो चुके हैं। चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं, मसालों से लबालब ग्रेवी वाले rajma बहुत ही मस्त बनकर तैयार हुए हैं। चलिए टेस्ट कर लेते हैं, बहुत ही यमी बनकर तैयार हुआ, वाह मज़ा आ गया। तो आप भी ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ कि कैसी लगी आज की ये rajma की रेसिपी। Thank you.